कोश्चन है हमारा संसाधन संरक्षन की उपयोगिता को लिखे इस कोश्चन में आपसे ये जो है संसाधन संरक्षन इसी की उपयोगिता को लिखने के लिए कह रहा है ठीक है यहां पर देखे संसाधन संरक्षन की निमलिखित उपयोगिताएं हैं ठीक है ये सारी जो है ये सार संरक्षन की उपयोगिता आए हैं ठीक है नंबर वन पर ध्यान दीजिए संसाधनों का नियोजीत एबम विबेकपुन धंग से उपयोग करना दोस्तों यहां पर आपसे यह जो है संसाधन ठीक है संसाधनों का नियोजीत नियोजीत मतलब चाहता है तो प्लान बनाकर ठीक है तो संसाधन का प्लान बनाकर उप्योग करने के लिए क्या रहा है ठीक है और एक बात है विबेकपुन मतलब बुद्धी से समझदारी से संसाधन का उप्योग करने के लिए बोल रहा है तो इस बात को याद रखें कि संसाधनों का नियोजित एबम विबेकपुन धंक से उप अब आगे देखिए आने वाली पिढ़ी को देखते हुए संसाधनों का उपयोग करना दोस्तों ये जो संसाधन है जिस तरह से ये हमारे लिए उपयोगी है इसी तरह से हमारा जो अगला पिढ़ी होगा याने आने वाली जो बंस है मतलब आने वाली जो पीड़ी है उसके लिए भी संसाधन उपयोगी होगा इसलिए बोल रहा है कि आने वाली पीड़ी को देखते हुए संसाधन का उपयोग करना है ठीक है अब यहाँ पर दिखें तीन नमबर लोगों को संसाधन के रक्षा के प्रति जागरू करना दोस्तों हमारे शमाज में ऐसे कई सारे लोग हैं जिन्हें यह जो संसाधन है इस संसाधन का शमज जो है वो नहीं है ठीक है संसाधन का समज नहीं होने के करण यह लोग संसाधन का गलत उपयोग कर रहे हैं इसका दुरूपयोग कर रहे हैं इसका विदोहन कर रहे हैं यह जागरू करना अत्यांत आवश्यक है बहुत आवश्यक है लोगों को संसाधन के रक्षा के परती जागरू करना यह संसाधन संरक्षन की उपयोगिता है ठीक है नश्पन देखिए संसाधनों का अनावश्यक बरबादी को रोकना दोस्तों बरबादी यह बहुत ही खराब हुआ होता है चाहे वो कीसी चीज की हो ठीक है तो यह जो संसाधन एंहे संसाधन इसका अनावस्यक मतलब बीना कोई आवसकता का उप्योग करना नहीं चाहिए क्योंकि अगर हम संसाधन का बीना कोई आवसकता का इसका अगर हम संसाधन का दुरूपयोग करेंगे ठीक है इसलिए संसाधनों का अनावस्चक बरबादी को रोकना संसाधन संरक्षन की उपयोग इता है इसे ध्यान में रखे थैंक यू